नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप सभी को मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की परीक्षा के लिए तिथियों को घोषित कर दिया है। ऐसे में अब से सिर्फ आठ माह का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। सिविल सेवा परीक्षा में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों ही लिहाज से सामान्य अध्ययन एक बड़ी चुनौती होता है। इसी चुनौती का सामना करने के लिए श्रेष्ठ व अनुभवी शिक्षकों की टीम के साथ TARGET with Alok इंस्टीट्यूट में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच 10 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है। आपकी पूरी तैयारी करवाने के लिए इस बैच की अवधि आठ महीने होगी। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता को भी विकसित करते हैं, ताकि बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1125 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर बहुत ही न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम में प्रारंभिक परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं सीसेट और मुख्य परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं निबंध शामिल है। यहाँ आपको मिलेगा प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज, सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए लाइव कक्षाएं, एनिमेशन और पावर पॉइंट तकनीक के साथ प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित एवं सारगर्भित नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, लेखन शैली के लिए विशेषीकृत सत्र, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएं। तो ज्वाइन करिए आलोक सर के कुशल निर्देशन में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच। हमारे कार्यक्रम से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। लॉकडाउन से परेशान कारोबारियों को केंद्र सरकार की ओर से बड़ा तोहफा, जीएसटी छूट का दायरा बढ़कर हुआ 40 लाख, 1 जुलाई 2017 से लागू है जीएसटी। असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर भारत की सबसे लंबी नदी रोपवे सेवा शुरू, नदी के दोनों किनारों के जुड़ने से आवागमन में होगी सुविधा, पर्यटन को भी मिलेगा बढ़ावा। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं।
24 अगस्त को केंद्र सरकार ने वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी के मोर्चे पर करदाताओं को बड़ी राहत दी है। दरअसल इस राहत में वित्त मंत्रालय ने व्यापारियों को दी जाने वाली जीएसटी छूट का दायरा दो गुना कर दिया है। पहले कारोबारियों को 20 लाख रुपए पर जीएसटी छूट मिला करती थी, अब वह राशि बढ़ाकर 40 लाख कर दिया गया। लॉकडाउन के दौरान प्रभावित कारोबारियों के लिए केंद्र सरकार की ओर से यह राहत भरी खबर है। वित्त मंत्रालय ने बताया कि जीएसटी से रोल आउट होने के बाद करदाता आधार लगभग दो गुना हो गया है। इतना ही नहीं, जिन कारोबारियों का वार्षिक टर्नओवर डेढ़ करोड़ रुपए है, वे कंपोजिशन योजना का विकल्प चुन सकते हैं। ऐसे कारोबारियों को केवल एक प्रतिशत की दर से टैक्स का भुगतान करना होगा। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कहा कि अब आवासीय सेक्टर सहित निर्माण क्षेत्र को पाँच प्रतिशत के टैक्स स्लैब के तहत रखा जाएगा। सस्ते मकानों पर जीएसटी अब एक प्रतिशत रह गई है। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने यह भी कहा कि जीएसटी को लागू किए जाने के बाद से अब तक अधिकांश वस्तुओं पर लगने वाले टैक्स रेट में कमी की गई है। वित्त मंत्रालय के अनुसार जीएसटी लागू होने के बाद टैक्स पेयर बेस लगभग दोगुना है। जीएसटी के लागू होने के समय कवर किए गए एसेसरीज की संख्या पैंसठ लाख थी, लेकिन अब यह बढ़कर एक दशमलव दो चार करोड़ से ज़्यादा हो गई है। गौरतलब है कि देश में जीएसटी को 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था। मंत्रालय ने कहा कि लोग जिस दर पर कर चुकाते थे, जीएसटी व्यवस्था में कमी आई है। भारतीय रिजर्व बैंक के मुताबिक अभी जीएसटी की भारित दर 11.6 प्रतिशत है, जबकि राजस्व तटस्थ दर समिति के अनुसार यह दर 15.3 प्रतिशत है। असम सरकार ने ब्रह्मपुत्र नदी पर भारत की सबसे लंबी नदी रोपवे सेवा का शुभारंभ किया। दरअसल 24 अगस्त को शुरू की गई यह रोपवे सेवा गुवाहाटी को उत्तरी गुवाहाटी से जोड़ेगा। इससे न सिर्फ ब्रह्मपुत्र नदी के दोनों किनारों को जोड़कर लोगों को आवागमन की सुविधा दी जाएगी, बल्कि इससे पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। एक दशमलव आठ किलोमीटर लंबा इस रोपवे में दो केबिन हैं और हर केबिन में तीस यात्री बैठ सकेंगे, लेकिन कोविड 19 की वजह से जारी स्वास्थ्य दिशा निर्देशों के चलते केवल पंद्रह यात्रियों को ही लाया ले जाया जाएगा। इस रोपवे को छप्पन करोड़ रुपए की लागत से कचहरी घाट से उत्तरी गुवाहाटी के डोल गोविंदा मंदिर तक बनाया गया। यात्रा के दौरान गुवाहाटी शहर की खूबसूरती के साथ विराट ब्रह्मपुत्र नदी और पीकॉक आइलैंड में बने उमानंद मंदिर का नज़ारा आसानी से देखा जा सकता है। गौरतलब है कि इस प्रोजेक्ट पर काम गुवाहाटी मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट ने साल 2006 में शुरू किया था। कामाख्या मंदिर का गृह नीलांचल हिल और सरायघाट ब्रिज समेत अन्य कई आसपास की जगह इसका आकर्षण केंद्र होगा।
और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। 23 अगस्त को भारतीय प्रधानमंत्री ने नुआखाई जुहार के अवसर पर देश के किसानों को शुभकामनाएं दी। आपको बता दें कि नुआखाई जुहार एक कृषि उत्सव है जिसे nuakhai parv या नुआखाई भेटवाट भी कहा जाता है। यह दो शब्दों नुआ और खाई से मिलकर बना है जो नए चावल के महत्व को दर्शाता है। यहाँ नुआ का अर्थ नया और खाई का अर्थ खाना से है। यह बदलते मौसम के साथ नई फसल का स्वागत करने के लिए पश्चिमी ओडिशा, दक्षिणी छत्तीसगढ़ और झारखंड के कुछ क्षेत्रों में मनाया जाता है। यह इन क्षेत्रों में मनाया जाने वाला एक प्राचीन त्यौहार है जो गणेश चतुर्थी के एक दिन बाद मनाया जाता है। इस दिन किसान अन्न की पूजा करते हैं और विशेष भोजन तैयार करते हैं। हाल ही में आरोग्य सेतु ऐप में लोगों के व्यापार और अर्थव्यवस्था को सामान्य स्थिति में लाने के लिए एक नई ओपन एपीआई सर्विस की शुरुआत किया गया। आरोग्य सेतु ऐप की ओपन एपीआई सर्विस का लाभ वे संगठन और व्यावसायिक संस्थान ले सकते हैं जो 50 से अधिक कर्मचारियों के साथ भारत में पंजीकृत हैं और वे रियल टाइम में आरोग्य सेतु में पता लगाने और अपने कर्मचारियों की स्वास्थ्य स्थिति साझा करने के लिए अपनी सहमति प्रदान किए हैं। ओपन एपीआई सर्विस केवल आरोग्य सेतु स्टेटस एवं आरोग्य सेतु उपयोगकर्ता का नाम उपयोगकर्ता की सहमति से प्रदान किया जाएगा। ओपन एपीआई सर्विस के माध्यम से कोई अन्य व्यक्तिगत डाटा प्रदान नहीं किया जाएगा। कोविड 19 से निपटने के लिए आरोग्य सेतु ऐप को 2 अप्रैल 2020 को लॉन्च किया गया था। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री ने देश भर में हरित राजमार्गों के निर्माण की सुविधा प्रदान करने के लिए एक हरित पथ नाम मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। नई हरित राजमार्ग नीति में वृक्षारोपण की समीक्षा करते हुए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री ने देश में सड़क निर्माण में आधुनिक एवं हरित प्रौद्योगिकियों के उपयोग पर जोर दिया है। हरित पथ मोबाइल ऐप सभी वृक्षारोपण परियोजनाओं के तहत प्रत्येक वृक्ष के लिए सभी क्षेत्रीय इकाइयों में से प्रस्थान विकास प्रजातियों के विवरण, रखरखाव गतिविधियों, लक्ष्यों एवं उपलब्धियों की निगरानी करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी एनएचएआई द्वारा विकसित किया गया है। हाल ही में 22 अगस्त 2020 को Earth over shoot day मनाया गया। आपको बता दें कि प्रत्येक वर्ष जब संसार प्राकृतिक संसाधनों के इस्तेमाल के संदर्भ में पर्यावरणीय दृष्टि से ऋणात्मक स्थिति में आ जाता है, तब Earth over shoot day मनाया जाता है। अगर इसको सरल और संक्षेप में बताया जाए तो इसका अर्थ ये हुआ कि पर्यावरणीय दृष्टि से और प्राकृतिक संसाधनों की पहुंच की दृष्टि से जितनी मात्रा में मानव को इनका इस्तेमाल करना चाहिए, सामान्य रूप में मनुष्य उस सीमा को प्राप्त कर चुका है। इसके बाद हम जितनी मात्रा में इन संसाधनों का उपभोग करेंगे, उतना हमारे भविष्य के लिए निर्धारित वार्षिक कोटे से अतिरिक्त का उपभोग होगा। Earth over shoot day को निर्धारित करने का कार्य अंतर्राष्ट्रीय think tank global footprint network से जुड़े शोधकर्ता के साथ किया जाता है। समस्त मानव समाज के लिए दिलचस्प बात यह है कि ये पिछले साल की तुलना में 24 दिन की देरी से आया। पिछले साल यानी कि 2019 से यह 29 जुलाई को ही मनाया गया था। यह संयोग कोरोना वायरस के कारण हुए लॉकडाउन का परिणाम है, जिससे मानवीय गतिविधियां सीमित हुई और प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग पर रोक लगी। भारतीय वायुसेना के विंग कमांडर गजानंद यादव ने एयर एडवेंचर श्रेणी में तेनजिंग नोर्गे साहसिक पुरस्कार 2019 जीता है। भारतीय वायुसेना ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक पोस्ट के माध्यम से यह विशेष पुरस्कार जीतने पर विंग कमांडर यादव को बधाई दी। गजानंद यादव भारतीय वायुसेना में पैराशूट जंग प्रशिक्षक हैं। वे भारतीय वायुसेना की स्काई ड्राइविंग टीम आकाश गंगा के भी सदस्य हैं। साहसिक खेलों के लिए भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार माना जाता है। यह पुरस्कार प्रतिवर्ष साहस के क्षेत्र में लोगों की उपलब्धियों को पहचानने के लिए दिया जाता है। इन पुरस्कारों की चार श्रेणियों मसलन वायु से साहस, भूमि पर साहस, जल में साहस और जीवन भर की उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार का उद्देश्य साहसिक गतिविधियों के लिए युवा लोगों को प्रोत्साहन के तौर पर देना है। राष्ट्रीय चयन समिति द्वारा प्रस्तुत की गई सिफारिशों के आधार पर केंद्र सरकार द्वारा यह पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। हाल ही में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी खड़गपुर ने नई शिक्षा नीति 2020 के प्रस्तावों को अपनाते हुए अपने परिसर में शास्त्रीय एवं लोक कला अकादमी की शुरुआत की है। यह अकादमी संगीत, ललित कला और अन्य प्रदर्शन कलाओं में प्रशिक्षण प्रदान करेगी। इस संबंध में आधिकारिक सूचना देते हुए संस्थान की प्रवक्ता ने कहा कि यह अकादमी युवाओं में प्रयोग एवं नवाचार के गुण विकसित करेगी। गौरतलब है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दी थी। इस नई शिक्षा नीति में छात्रों को रचनात्मक सोच, तार्किक निर्णय और नवाचार की भावना को प्रोत्साहित करने पर बल दिया गया है। इसी से प्रेरणा लेते हुए आईआईटी खड़गपुर ने अपने परिसर में शास्त्रीय एवं लोक कला अकादमी की शुरुआत की है। इसके अलावा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शिक्षा की पहुंच, समानता, गुणवत्ता, वहनीय शिक्षा और उत्तरदायित्व जैसे मुद्दों पर विशेष ध्यान दिया गया है।
फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।